नमस्कार, आप देख रहे हैं next9spiritual और मैं हूं आपके साथ श्रुति। महाशिवरात्रि आने वाला है और महाशिवरात्रि से पहले गजब का संयोग बन रहा है। जी हाँ, महाशिवरात्रि शिव भक्तों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। इस दिन शिव मंदिर में शिव भक्तों का जमावड़ा लगा रहता है। सुबह से ही भक्त मंदिर पहुंच जाते हैं और शिव जी की आराधना करते हैं। लेकिन शिवरात्रि से पहले कुछ राशि के जातकों के लिए बेहद ही अच्छा समय है। जी हाँ, बता दें आपको कि यहाँ पर व्यापार में लाभ मिल सकता है। इसी के साथ ही अगर आप छात्र हैं तो अगर आप किसी कार्य क्षेत्र के लिए किसी पढ़ाई की तैयारी में लगे हुए हैं तो उसमें सफलता भी मिल सकती है। साथ ही अगर आपके खो, खोए हुए मित्र हैं तो वो भी मिल सकते हैं। संभावना बताई जा रही है ज्योतिषों के अनुसार जो है आपके व्यापार में, बिजनेस में काफ़ी अच्छा समय आने वाला है। वहीं आपको प्रमोशन भी मिल सकता है। व्यापार के साथ साथ ही पढ़ाई में भी काफ़ी अच्छा समय है। महाशिवरात्रि से पहले अपार धन भी मिल सकता है। यानी कि बात की जाए अगर बिजनेस की तो बिजनेस आपका काफ़ी अच्छा हो सकता है। वहीं व्यापार के अलावा यहाँ पर यात्रा की भी अगर बात की जाए तो विदेश भी जा सकते हैं। विदेश यात्रा की भी संभावना बन रही है। वहीं अगर बात करें यहाँ पर राशियों की तो वो कौन सी राशि है जिनके लिए ये अच्छा समय आने वाला है महाशिवरात्रि से पहले, जिनके लिए अच्छा समय है वो कौन सी राशि है बताएंगे। इससे पहले बता दें आपको कि मनुष्य के जीवन में राशियों का विशेष महत्व होता है। ग्रह और नक्षत्र के परिवर्तन से ही मनुष्य की जिंदगी में कई घटनाएं घटित होती हैं। अक्सर हम ये सोचते हैं कि हमारे साथ ही ऐसा क्यों हो गया। कभी-कभी हमारे साथ में बहुत कुछ अच्छा हो जाता है और कभी-कभी हमारे साथ में बहुत कुछ बुरा हो जाता है। जब अच्छा होता है तो हम बहुत खुश होते हैं और जब बुरा होता है तो हम हताश हो जाते हैं कि आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों। पर अगर बात की जाए जब हमारे साथ में बुरा होता है तो उस वक्त हम भूल जाते हैं भगवान को याद करना। वहीं अगर बात करें जब हम खुश होते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है, मन को भी अच्छा लगता है, मन भी शांत होता है। वहीं अब बात करेंगे कि ऐसी कौन सी राशि है जो कि इस गजब के संयोग में काफ़ी अच्छा समय लाने वाली है। जी हाँ, बता दें आपको कि महाशिवरात्रि से पहले पांच राशि ऐसी हैं जिनका संयोग, जो गजब का संयोग बन रहा है। बता दें आपको कि वो राशि कौन सी है। बताते चले, तुला राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, कन्या राशि और वृश्चिक राशि। जी हाँ, ये वो पांच राशि है जिनके जातकों को यहाँ पर अच्छा समय मिलने वाला है। जी हाँ, आने वाला समय यानी कि महाशिवरात्रि से पहले जो समय आ रहा है, जो समय है वो काफ़ी अच्छा होगा। यहाँ पर व्यापार में लाभ मिलेगा, तो इसी के साथ ही पढ़ाई में भी काफ़ी अच्छा होगा। वहीं विदेश भी जाने की संभावना बन रही है, खोए हुए मित्र भी मिल सकते हैं। वहीं यहाँ पर धन प्राप्ति की भी संभावना बन रही है। ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।